Hello beautiful people, how are you all? Thank you very much for joining me. Radhe Radhe to everybody. मैं Rashmi Sinha, numerologist, vastu consultant and parent counsellor आपका फिर से स्वागत करती हूँ आज इस नए वीडियो में, जिसमें हम कुछ ऐसी अनयूजुअल डिस्कशन करेंगे अबाउट mobile numerology कि ये भी होता है क्या। <laughs> ऐसा क्या बच गया है, राइट? ऐसा बच गया है country codes. मैंने कुछ कंट्रीज़ जो मेरे क्लाइंट्स हैं उन्होंने जब अपने कोड्स शेयर किए तब मेरा ध्यान इस तरफ गया कि कंट्रीज़ के कोड कई बार बहुत नेगेटिव होते हैं, लाइक वो फोर से स्टार्ट हो रहे हैं, एट से स्टार्ट हो रहे हैं, बहुत सारे उसमें NEGATIVE numbers हैं, तो कैसे पॉसिबल है उसे चेंज करना, और क्या अगर ऐसा नहीं है या है तो क्या इस country को कोई नुकसान नहीं होता होगा? <laughs> आप तो मैडम कह रहे हो नंबर से नुकसान होता है, फिर इस country ने कैसे नुकसान नहीं झेला? So we'll reveal this all secret in this video. Second, हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेंगे जो अब तक डिस्कस नहीं हुए। फॉर एग्जाम्पल, जिनके जो उनकी डेट ऑफ बर्थ और जो उनकी डेस्टिनी है उसमें नंबर जो है नेगेटिव है, पेयर्स जो है वो नेगेटिव है, तो वो mobile नंबर में क्या एग्जैक्टली काम करते हैं, ये भी क्वेश्चन रहेगा। कुछ और मैं बातें बता दूंगी कि जैसे हम जब मल्टीपल प्लैनेट्स को या मल्टीपल numbers को, सेट ऑफ सेम numbers को अगर यूज़ करते हैं, लाइक बहुत सारे लोग यूज़ करें ट्रिपल फाइव ट्रिपल थ्री, क्या ये रियली किसी के लिए भी फ़ायदेमंद नहीं है या इसको यूज़ कर सकते हैं? इस तरह के और छोटे मोटे प्यारे प्यारे क्वेश्चंस हैं जो आप ही ने मुझे भेजे हैं बड़े प्यार से, और उनका जवाब आज इस वीडियो में मिलेगा। और ज़ीरो के बारे में एक और इंपॉर्टेंट बात मैं शेयर करूंगी। लास्ट में है प्रो टिप, अगर आपको कुछ भी नहीं खर्च करना है, अगर आपको कुछ भी नहीं मालूम है अपने बारे में, तो क्या आप mobile नंबर डिज़ाइन कर सकते हैं? Let's go for it. पहला टॉपिक लेते हैं आज का हमारा जो है वो है country codes के बारे में। यस, मेरे पास ये लिस्ट है जिसमें मैंने बहुत सारे कंट्रीज़ के कोड लिख रखे हैं। Let's start with Canada. Canada का country कोड है प्लस वन, नंबर सूर्य पे आता है। ऑस्ट्रेलिया का है six one, which is negative actually. Yes, USA का है plus one is also a positive number, तो इनको तो प्रॉब्लम नहीं है। चाइना का है प्लस एट सिक्स, <laughs> वेरी नेगेटिव। और दुबई का है plus nine four, nine seven one, right. UK is double four, Germany is four nine, Brazil is double five and Switzerland is four one and Japan is eight one. इसमें से जो पॉजिटिव है वो तो आपको पता ही है, आपने प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोस देख लिए हैं मेरे, बट जो नेगेटिव है उस पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि पहला पेयर है ऑस्ट्रेलिया का सिक्स वन। सिक्स वन हम जनरली साथ में रखना अवॉइड करते हैं। आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, ऑस्ट्रेलिया एक बहुत ही ब्यूटीफुल country है और सिक्स जो है वो वीनस का नंबर है। अगर ऑस्ट्रेलिया ने अपने रिसोर्सेज को, अपनी ब्यूटी को ना संभाला होता तो ये नंबर बैलेंस कभी नहीं होने वाला था। So this is the great answer of this कि अगर आपके पेयर भी वन सिक्स या सिक्स वन है तो आपको अपनी वीनस को संभालना पड़ता है क्योंकि वो वहाँ से शुरू हो रहा है।
दूसरा नेगेटिव पेयर चाइना के पास है which is plus eight six और आपको पता है चाइना के बहुत रिलेशन ख़राब है बहुत सारे कंट्रीज से, वो खुद में कितना भी ग्रो करे but China never trust other countries क्योंकि वो खुद उस ट्रस्ट को लूज़ कर जाते हैं। बहुत सारी बॉम्बार्डिंग और बहुत सारे प्लान, और उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल कोविड ही है, है ना, that is started from China. So China ने अक्सर कुछ ऐसा क्रिएट किया है जिससे वर्ल्ड को प्रॉब्लम हो सकती है। तो you can get the answer. Next is Dubai. Dubai का है 971 और दुबई एक बहुत ही गर्म country है और ये जो पेयर है वो एक आप समझ सकते हैं वो एक रेगिस्तान है ऑलमोस्ट, और उसको उन्होंने मैन मेड country में कन्वर्ट किया है। तो जो लोगों के पास नाइन सेवन का पेयर होगा उनको भी कुछ ना कुछ ऐसा हार्ड वर्क, ऐसे कुछ एफर्ट्स डालनी पड़ती है अपने आप को बचाए रखने के लिए। जैसे दुबई ने अपने आप को बचाने के लिए, अपने, अ, वर्ल्ड में अपनी प्लेस बचाने के लिए ऑयल को और साथ में अपनी country को बहुत ही मैन मेड एंड ब्यूटीफुल बनाया है। तो इसको उन्होंने पॉजिटिवली अप्रोच किया। UK has double four and double four का मतलब हो गया सीधा शनि या राहु के दो पेयर। और यूके को भी आप देखिए कि इनको काफ़ी स्ट्रगल आई है, इनकी हिस्ट्री बहुत बुरी रही है, बहुत बार अटैक्स, बहुत सारे नुकसान, बहुत सारी ऐसी जगहें हैं यूके में जो मेमोरेबल कही जाती है। उसमें से एक तो आपको पता ही है नेपोलियन की कहानी और बहुत सारे ऐसे लोगों की कहानियाँ हैं। तो आप इसका इतिहास पलट के देख सकते हैं कितने सडन स्ट्रगल्स यूके ने फेस किए हैं और कितनी सारी प्रॉब्लम्स उसने फेस की है। यूके का वीज़ा भी आप लगाओगे ना, आपको भी सडन प्रॉब्लम आएगी। <laughs> ट्राई करके देख लो या किसी से बात कर लो जो इंडियन हो और यूके में रह रहे हो तो उनको कितनी प्रॉब्लम आती है और वो अक्सर अपनी स्टेबिलिटी के लिए परेशान ही रहते हैं। Next is Germany is four nine. Germany को गुस्सा बहुत आता है भाई, एंगर का योग है तो बहुत गुस्सा आता है इनको। इसलिए Germany is also very good in technology, क्योंकि जर्मनी हमेशा आगे यानी जुझारू रहना चाहती है, तो उसका ये पेयर काम कर रहा है और इस पेयर के उन्होंने बेस्ट यूज़ किए, क्योंकि अगर आप नाइन फोर हो तो आपको यूनिफॉर्म रहना चाहिए, आपको जो है अपने लाइफ में हमेशा नियम से चलना चाहिए और जब भी आप कोई कमिटमेंट करो तो पूरा करना चाहिए, और इसीलिए जर्मनी ऐसा करती है, इसलिए जर्मनी के पॉजिटिव रिजल्ट्स उसको मिलेंगे। ये सब रेमेडियल भी हैं, तो आप रेमेडीज़ पे बहुत लोग पूछ रहे हैं मैम पेयर में रेमेडी कर सकते हैं क्या, तो आप देख सकते हैं कि जब country कोड ही नहीं बदल सकते तो country कोड के पेयर तो के तो कम से कम कुछ रेमेडीज़ तो हों जिससे कि उसको कुछ हद तक बैलेंस किया जा सके। Switzerland is very beautiful country और इनका पेयर है फोर वन, इनकी कोड फोर वन है। It's a very good pair और इसको स्विट्जरलैंड को सब लोग बड़े ही लविंग एंड रोमांटिक मूड में बातें करते हैं कि भाई घूमना है तो स्विट्जरलैंड घूमना है, तो यू कैन सी कि उसके, उसको कितना प्यार मिल रहा है। नेक्स्ट इज जापान जिसका है एट वन और आप देख सकते हो एट वन यानी clashes, issues and lots of detachment from other countries. So Japan has also not so in so good in maintaining relationship उसको जापान को काफ़ी मतलब इसमें अपनी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, इसलिए वो हमेशा डील करते हैं और उनके करार होते हैं, उसके बाद ही उनकी, और वो हर चीज़ पेपर पे करते हैं दे डोंट डू क्योंकि उनको ट्रस्ट ड्रॉप हो सकता है। इंडिया ही एक अकेली ऐसी country है जो किसी पे विश्वास करके कोई काम कर लेती है। <laughs> मुझे तो ऐसा ही लगता है। वैसे आप लोगों के कमेंट्स का भी मुझे स्वागत है तो आप वो भी भेजिएगा। तो ये क्वेश्चन मैंने कवर किया, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब क्वेश्चन है कि अगर थ्री सिक्स जैसे कि एक ऑपोजिट प्रेयर माना जाता है, या कह सकते हैं कि मूलांक भाग्यांक जो है वो छत्तीस के आंकड़े में बदल जाते हैं, क्या ये पूरी तरह से सच है? इसे आप करेक्ट कर रहे हैं अगर आपकी खुद की ग्रिड में ही थ्री सिक्स है या सिक्स थ्री का पेयर है, फॉर एग्जाम्पल आपका मूलांक तीन है और भाग्यांक छः, या फिर आपका मूलांक छः और भाग्यांक तीन, तो, तो आप नहीं बदल सकते। mobile नंबर में तो चलो चेंज भी कर लोगे, व्हाट व्हाट अबाउट दिस कि ग्रिड को कैसे चेंज करोगे? तो इन दिस केस आपको मैं एग्जाम्पल देती हूँ, बहुत बड़े व्यक्ति हैं ये, बहुत बड़े खिलाड़ी हैं और वो हैं क्रिकेट के सचिन तेंदुलकर जी। सचिन तेंदुलकर जी को जिनको कि क्रिकेट का जो है वो महाराजा भी कहते हैं, is just like some something जिसके बारे में कोई उनको कोई काट नहीं सकता है, राइट। और वो काफ़ी मंक टाइप भी हैं, उन्होंने कभी भी कोई भी ऐसी चीज़ को एडवर्टाइज़ नहीं किया है जो बच्चों के लिए या क्रिकेटर्स के लिए अच्छा ना हो, राइट। तो उनके बारे में आप ऐसे काफ़ी सारे कोट्स पढ़ सकते हैं। सो, सचिन तेंदुलकर जी की जो शुरुआती ज़िंदगी थी वो तकलीफ़ में रही, बाद में उन्होंने लग्जरी उनकी लाइफ में आती गई और उन्होंने अपनी करिकुलर एक्टिविटीज़ को खूब सुंदर से डिज़ाइन करके इसमें वो आगे गए। तो थ्री सिक्स के पेयर को mobile नंबर में मनी का पेयर तो ज़रूर कहते हैं, लेकिन रिश्तों में परेशानी ये देता है, इसीलिए अगर आपके mobile में ये पेयर होगा तो आपको इसके साथ ये चीज़ गिफ्ट में मिलेगी। <laughs> ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि why do we avoid number four and eight in name और in numbers, why do we do that? इसका रीज़न है नंबर एट यानी सैटर्न का number is a number of delay and number four which is a number of Rahu और Uranus is a number of denial. तो कोई भी व्यक्ति नहीं चाहता, कोई भी पर्सन नहीं चाहता कि मेरी लाइफ में डीले या डिनाइल्स आए, तो हम उससे बचने के लिए इन numbers को अवॉइड करते हैं। यही इसका सिर्फ सच है। mobile में क्या ये numbers बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए? बिल्कुल नहीं। अगर आपकी ग्रिड में मिसिंग है तो आप इसके अच्छे पेयर्स को ज़रूर अपने mobile नंबर में लाइए और इसको बस सिर्फ टोटल में अवॉइड करें, एंडिंग में अवॉइड करें। Okay, so go for the next. What about, what is the story of number seven? Number seven आप देखो कितनी भी बड़ी बड़ी चीज़, जैसे रेनबो के सात कलर हैं, सुरों सुर कितने होते हैं, सात होते हैं ना, समंदर भी सात हैं, तो ये एक अच्छा कलर, अच्छा नंबर है। लेकिन इस नंबर की प्रॉब्लम क्या है, ये नंबर केतु का है और केतु का सर नहीं है, तो ऐसा व्यक्ति डिसीजन लेने में अक्सर देरी कर सकता है। लेकिन इसमें मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, वो भी क्रिकेट से हैं और वो है एम एस धोनी। और एम एस धोनी का नंबर सेवन है और उन्होंने अपने ब्रांड का नाम भी सेवन रखा है और उन्होंने इसे बहुत ही सुंदरता से इस्तेमाल किया है। इसके अलावा आप एक कंपनी देख लो नोकिया, वो भी सेवन पर आती है। तो ये लोग ना यादगार रहने वाले हैं।
ज़िंदगी में ये खुद कहेंगे मुझे ज़्यादा नहीं मिला, लेकिन इन्हें लोग भूलने वाले कभी भी नहीं है। बट mobile नंबर में क्या करता है नंबर सेवन, हमारे फैमिली के साथ हमारी डिटैचमेंट करके हमें गौतम बुद्ध बना देगा। तो ये तो भी नहीं करना है ना, आप संसारिक जीवन में आए हो क्यों? ताकि आप संसार के सभी परेशानियों को उठाओ। कोई चीटिंग करेगा, कोई झूठ बोलेगा, कोई आपकी लेग पुलिंग करेगा, कोई आपका मजाक उड़ाएगा, सहना पड़ेगा भाई, यहाँ आए हो तो सहना पड़ेगा। <laughs> इसीलिए इस नंबर को हम अवॉइड करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं कि मैम अगर बहुत सारी कंपनी या बहुत सारे लोगों ने भी रखा हुआ है अपने नंबर में triple five, triple three, triple, मुझे तो भेज ही रहे हैं क्लाइंट्स ट्रिपल फाइव वाला नंबर बहुत सारा, ट्रिपल थ्री वाला भी भेज रहे हैं। आप एक बात बताओ, एक्सेस ऑफ एनीथिंग क्या होता है? Is bad. तो excess of any planet is also bad. अगर आप कोई चीज़ को एक्सेस कर लोगे तो क्या होगा? मान लो कि आपका नाम भी नंबर फाइव पर है और आपकी ग्रिड में भी दो फाइव हैं, अब आपने mobile नंबर में भी तीन फाइव रख ली, तो कितने फाइव हुए भाई साहब? <laughs> समझ आ गया मेरा मतलब क्या है? तो please do not do so much operation to yourself. अपनी ऑपरेशन मत करिए, डॉक्टर मत बनिए भाई, डॉक्टर को डॉक्टर का काम करने दे। एक कहावत है कि जिसका काम उसी को साजे और करे तो डंका बाजे, तो क्यों करवा रहे हो ये? इसलिए अलाउ अदर्स टू डू, जो है ना लिस्ट, उनको अलाउ करिए। आपका कोई बहुत बड़ी जमा पूंजी या बहुत बड़ा कुबेर का खजाना नहीं जाने वाला है, एक छोटा सा पीनट अमाउंट ही जाएगा। ओके, इसी बात पे बता भी देती हूँ, कंसल्टेशन के लिए आप मुझे बुक कर सकते हैं और उसके लिए आप मुझे instagram पे जल्दी से टेक्स्ट कर दीजिए। मेरे वीडियोस तो आप बहुत लाइक करते हैं, लेकिन क्या आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट नहीं होना चाहते? आंसर तो पक्का होगा यस। तो जल्दी से radhey radhey बोलिए और टेक्स्ट कीजिए और कंसल्टेशन बुक कर आ, बहुत ही कम कीमत में इसका फ़ायदा उठाइए। Okay, so take next question. Next question is pair of anti numbers वाला कवर हो गया ऑलवेज, ठीक है। One strategy which is followed by many numerologist है कि लास्ट के फोर numbers का क्या रहस्य है, वो लास्ट के थ्री डिजिट्स का क्या रहस्य है। तो एक कहावत है कि कुछ लोग ना इनिशियल तो बड़ा अच्छा करते हैं बट एंडिंग उनकी बुरी होती है। या आप सिग्नेचर में भी देखना, शुरू में तो बड़ा धड़ धड़ा धड़ बड़ा बड़ा सर्कल बना के साइन करेंगे, लास्ट में पी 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 हो जाता है उनका <laughs> सिग्नेचर। ऐसा लगता है जैसे डॉक्टर्स हैंड राइटिंग में, अब तो डॉक्टर्स की भी राइटिंग अच्छी होती है, ऐसा कुछ नहीं है। सो, इसलिए अपने इनिशियल्स को अच्छा कर रहे हैं तो एंडिंग को भी अच्छा करिए। इसलिए हम अपने लास्ट के तीन digit specially, not four but तीन कम से कम, हम असेंडिंग ऑर्डर में ट्राई करते हैं रखने का, जिसकी एंडिंग भी अच्छी रखते हैं और टोटलिंग भी अच्छी रखते हैं। इसलिए लास्ट के जो थ्री डिजिट या फोर डिजिट का रहस्य है वो यही है कि हमारा कोई भी काम जो है वो ऊपर ऐसे जा रहा है, नीचे ना गिर जाए, उसको हम अच्छे से एंड भी करें, मतलब ब्यूटीफुली उसको ख़त्म करें। ओके, एक बात मुझे याद आ गई, मैं वो थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी, थोड़ा सा आपका टाइम ले लूँगी। एक बहुत अच्छे न्यूमरोलॉजिस्ट का मैंने पॉडकास्ट देखा, पॉडकास्ट के नीचे मैं उनके कमेंट्स देख रही थी, मेरा मन था कमेंट करूँ उनको। मैंने देखा कुछ लोगों ने उनको क्रिटिस-, क्रिटिसाइज़ किया हुआ था और लिख रहे थे आप अपना खेल मत खेलो, ये पैसे कमाने का धंधा है and all kind of. Please ऐसे आप किसी भी पर्सन को क्रिटिसाइज़ मत कीजिए, इससे आपके कर्म खराब होते हैं। दूसरी बात, ना तो उन्होंने आपको वीडियो देखने के लिए बुलाया है, ना ही उन्होंने कहा कि इस वीडियो को देख के उनको कुछ पैसे चाहिए, वो ऐसा भी नहीं कह रहे। वो अपने ज्ञान को बता रहे हैं जो उन्हें पता है। कोई बच्चा है वो यूट्यूब पे वीडियो बनाता है, उसको पढ़ने का या कविताएं सुनाने का शौक है, वो बच्चा है, वो सुना रहा है, आपको सुननी है सुनो, नहीं सुननी है नहीं सुनो। प्लीज़ क्रिटिसाइज़ मत करें। इट्स अ, आप जो मुझे देख रहे हैं ना यूट्यूब का जो ये स्क्रीन है, इट्स बुध ग्रह, इट्स मरकरी, और जिस, जिस जो मेरा फेस है वो सूर्य है, और जो आप मुझे कमेंट करते हैं वो शनि है, और हम जो कनेक्ट हो रहे हैं ये राहु है। सोच रहे हो कितने सारे प्लैनेट्स इन्वॉल्व हैं यहाँ पर। आप क्या चाहते हो वो सब खराब हो जाए आपकी, क्योंकि मैं, मेरे जैसे कई लोग होंगे, मतलब मेरे साथ तो ऐसा नहीं हुआ, touch wood, I am very blessed कि किसी ने भी मुझे कभी कोई नेगेटिव कमेंट नहीं लिखा। मैं बहुत बहुत थैंक यू करती हूँ, ऐसा मत करना प्लीज़। <laughs> सच में क्रिटिसिज्म हैंडल करना इज़ वेरी डिफिकल्ट एंड हर किसी ने अपनी लाइफ में फेस किया है। तो क्रिटिसिज्म भी मिलता है कुछ नंबर से, इसलिए नंबर को कभी भी लेते समय प्लीज़ आप जो एनालिस्ट उन्हीं से कांटेक्ट करके लीजिए, मुझसे करना है मुझसे कर लीजिए कांटेक्ट, जिससे करना है उससे कर लीजिए, बट अपने से अपने नंबर का ऑपरेशन मत कीजिए, ना ही अपनी ग्रिड बहुत अच्छे से एनालाइज कीजिए। आपको सीखने का शौक है numerology, सीखिए और इस साइंस को और ज़्यादा सीखिए। जैसे कुछ लोग हैं ना स्टॉक मार्केट दो महीने करके तुरंत शुरू हो जाते हैं, उसी तरह से कुछ लोग कुछ ही वर्कशॉप अटेंड करते हैं numerology के और वो सोचते हैं उनको numerology आ गई। ऐसा नहीं होता है। एवरी डे लर्निंग, अभी तक मुझे भी सीखना पड़ रहा है, so every day learning. Okay, any question left, let's see. चलिए एक प्रो टिप देती हूँ आपको। अगर आपके mobile नंबर में या आपके ग्रिड में भी एक बार वन है, दो बार वन है, तीन बार वन है, चार बार वन है या उससे भी ज़्यादा बार है, समझ रहे हो क्या होगा? एक बार वन है, it's giving fifty percent seventy percent result. दो बार वन है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आएगी। मगर जैसे ही वो तीन बार हुआ, वो ऑड numbers में गया और अब वो देगा नेगेटिव रिजल्ट्स। यानी जहां आप एक समझदार, बुद्धिमान, इंटेलिजेंट इंसान हुआ करते थे, अब ब्लैबर करने वाले और अपने आप को सबसे ज़्यादा होशियार समझने वाले बन जाओगे और किसी की बात नहीं समझ पाओगे। तो ऐसे ही numbers इफेक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल नंबर टू, एक बार है, आप इमोशनल हैं, सेंसिटिव हैं, स्वीट हैं, ओके। दो बार है, बहुत अच्छे से इमोशनल है, लोगों की बिल्कुल कद्र करते हैं, बहुत सही जा रहा है। तीन बार आया, ओवर सेंसिटिव हो जाएंगे, हर बात आपको बुरी लगनी शुरू हो जाएगी, हर बात पे रोने लग जाएंगे, हर बात पे कहेंगे सबको कि मुझे परेशान किया जाता है, मैं जहाँ काम करता हूँ वहाँ मेरे को प्रॉब्लम आती है। समझ आया क्या काम करता है ये? और ये मैं कह रही हूँ ग्रिड में हो या आपके mobile नंबर में अलग अलग जगहों पर क्यों ना बैठा हुआ, ऐसा काम करता है। अभी हमारे नंबर थ्री वाले तीन एक बार है मंक की तरह होंगे, संत की तरह होंगे, दो बार है बहुत अच्छे से लोगों की भी सेवा करेंगे, लोगों को सिखाएंगे, कभी किसी का दिल नहीं दुखाएंगे, हर बात में अच्छे एडवाइजेज होंगे उनके पास, उनकी लर्निंग अच्छी होती है। जब ये ज़्यादा बार हो जाता है तो ऐसे लोग डिटैच होने शुरू हो जाते हैं, अपनी लर्निंग को नेगेटिव ले जाते हैं। कई बार एडिक्शंस आती हैं, और नंबर थ्री और नंबर नाइन वाले लोगों को कभी भी अल्कोहल एंड नॉनवेज ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, क्योंकि वो उनके ग्रिड को ख़राब करता है, क्योंकि वो बहुत ही देव लोग होते हैं। ठीक है? सो उम्मीद करती हूँ आपको इसी तरह की और नॉलेज में देती रहूँगी। आपके क्वेश्चंस का स्वागत है, प्लीज़ भेजते रहिए अपने सजेशंस, अपना प्यार और बहुत सारा ब्लेसिंग्स मेरी तरफ से। radhey radhe वंस अगेन, मिलते हैं फिर जल्दी ही।